बीजेपी के भावी प्रत्याशी और भोजपुरी फिल्म अभिनेता dinesh lal यादव निरहुआ को शासन ने Y+ सुरक्षा मुहैया करा दी है। बता दें कि निरहुआ ने जिला प्रशासन के माध्यम से प्रमुख सचिव गृह और पुलिस महानिदेशक से राजनीतिक कारणों से जान को खतरा होने पर सुरक्षा की मांग की थी, जिसे शासन के द्वारा स्वीकार कर लिया गया है। जिसके बाद एक बार फिर से आजमगढ़ में निरहुआ को प्रत्याशी बनाए जाने की चर्चा तेज हो गई है।
ये श्री dinesh lal nirhouaa जी हैं। इन इनको शासन ने Y+ विथ स्कॉट की सुरक्षा प्रदान की है और इनको शासन द्वारा अंतरिम रूप से दी गई है और इनको सुरक्षा प्रदान की जा रही है।
क्या उद्देश्य है Y+ सुरक्षा देने का?
इन्होंने शासन को प्रार्थना पत्र दिया था कि मुझे जो है जीवन भय है, मेरे प्रतिद्वंदी हैं और जीवन भय है, इसलिए इनको ये शासन ने सुरक्षा प्रदान।
गौरतलब है कि भोजपुरी फिल्म अभिनेता के बीजेपी में शामिल होने के साथ ही आजमगढ़ संसदीय सीट से सपा मुखिया अखिलेश यादव के खिलाफ चुनाव मैदान में उतरने की राजनीतिक गलियारों में चर्चा चल रही है। लेकिन पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के खिलाफ बीजेपी की ओर से मैदान में कौन उतरता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। Punjab Kesari टीवी के लिए आजमगढ़ से पितेश्वर कुमार की रिपोर्ट।